Assalamu alaikum students today we are going to start the topic the relation between velocity frequency and the wavelength जिस तरह आप लोगो पता है कि जो वेव बैसिकली एक disturbance है जो एक जगह से दूसरे का travel करती है और जब हम बात कर रहे है traveling की wave travel करती है तो वह of course किसी ना किसी specific velocity से transfer होगी एक जगह से दूसरे का वह मूव करेगी तो अब यह वेव की factor जहां यह लाजमी होगा velocity का इसके अंदर include होगा factor और जिस तरह में पता है कि जो velocity है वह होती है distance over time के इसी तरह हम कह रहे हैं के v is equal to d by t तो यह जो है यह velocity की definition हमने लिखी दी हुए यहां पर जी तो जिस तरह में पता है कि जो वेव है वह travel कर रही है तो इसको पहुंचने में कुछ ना कुछ टाइम लगेगा एक सेकंड दो सेकंड कोई ना कोई टाइम उसको जरूर लगेगा इसलिए हम कह रहे है इस ताइम टेकन बाई वाइव इन कुछ भी कवर करेगी वह जो है जैज डूटी ए ऐर डिड्य ट्र्रावलिंग और जो डिस्टेंज व hardest वह वैव कवर कर रही है उसको जो नाम दिया जाता है वेवलेंद का क्योंकि वेव लैंद्ध digestive लोता इसलिए जो वेव डिस्टेंज ट्रेवल करेंगी उसको हम कहते हैं आप distance को wavelength का नाम दे सकते हैं जब जो है wave travel कर रहे हो इन फिनोमपना आफ वेव ट्रैवलिंग जी तो अब यह करेंगे कि हमारे पास formula है velocity का इसको थोड़ा सा modify करेंगे V is equal to d by t है तो d basically लिए यहां पर क्या है डिस्टेंस है और हम यह बात कर चुके हैं कि जो डिस्टेंस है वो इस उकल टू वेवलेंथ है वेवलेंथ मतलब लैमडा यह जो टाम है इसको हम बॉलते हैं लैमडा तो हम जो है डिस्टेंस को वेवलेंथ से मीन्स हम लैमडा से रिप्लेस कर सकते हैं इसलिए हमने कहा दिया V is equal to lambda by T जिस तरह आप यह पीछे पढ़ के आए हैं कि टाइम पीरिड हो जो फ्रिक्वेंट्सी है यह एक दुसरी के रहसी प्रोकल है बट टाइम पीरिड इस रहसी प्रोकल है तो हम टाइम को वन बाइफ जो है इससे रिप्लेस कर सकते हैं मतलब टी क पुसुल को बडिया फ़र दोषे प्रोकल हैं तो हम ये भी तो कह सकते हैं पीरिक्र White ये फामुला ऑट लामडा ऑटी लामडा वाइटी के बिक्षू हम यह रिप्लेस करदील हमारे पास ए हमरे पास प्श्कुल कहला है या एक ही बात है तो यह हमारे पास रिलेशन आ चुका है बिट्वीन थ्री क्वांटिटीज विलॉसिटी फ्रिक्वेंची एड वेवलेंथ वीज इक्वल टू एफ लैम्डा जिस्ट आई होप आप लोगों को यह थोड़ी से मॉडिफिकेशन से हमने की हैं हमने डी को लैम् लैम्डा डाट वान बैटी कर दिया वान बैटी किसके बराबर एफ के तो सिंपल क्या आगा लैम्डा डाट एफ तो यहोप यह आप लोगों को समझागी होगी कि आप जो है फ्रिक्वेंची वेवलेंथ और स्पीड में रिलेशन किस तरह जो ड्राइब कर सकते हैं ओके ज राख जूआ अलाफेश